अब हम पाठ दो, शब्द रचना का पुस्तक अभ्यास पूरा करेंगे। पहला प्रश्न, चित्रों को उनके नाम से मिलाओ। यानी एक तरफ़ चित्र दिए हुए हैं, नीचे उनके नाम लिखे हुए हैं, उन्हें हमें सही से मिलाना है। पहला चित्र जो दिया हुआ है वो रथ का है। उसका मेल हमें चौथे नंबर के शब्द से करना है। दूसरा चित्र शरबत का है, उसका मेल हमें पहले शब्द से करना है। तीसरा चित्र रबड़ का है, जिसका मेल हमें छठे वाले शब्द से करना है। पांचवा चित्र महल का है, जिसका मेल हमें पांचवें वाले शब्द से करना है। पांचवा चित्र बर्तन का है, जिसका मेल हमें तीसरे शब्द से करना है। और आखिरी छठा चित्र फल का है, जिसका मेल हमें दूसरे नंबर वाले शब्द से करना है। दूसरा प्रश्न है, चित्रों के नाम पूरे करो। यानी चित्र दिए हुए हैं एक तरफ़ ऊपर की तरफ़ चार और उसके नीचे भी चार दिए हुए हैं। इनमें से कुछ अक्षर, कुछ वर्ण नहीं लिखे हैं जिन्हें हमें लिखना है और लिख के चित्रों के नाम को पूरा करना है। पहला चित्र आप देख रहे हैं और देख के पहचान चुके हैं कि उसका नाम क्या है। तो इस खाली जगह पे हमें ब लिखना है और ब लिखने के बाद शब्द बनता है बस। दूसरा पिक्चर भी आप पहचान चुके हैं इसका नाम क्या है। उस शब्द के, उस चित्र के नीचे हमें प लिखना है और प लिखने के बाद उस का नाम होता है पत्र। तीसरा पिक्चर जो है उसका नाम आप भी जानते हैं मटर, और आपको म और ट लिखा हुआ मिला है और र आपको लिख देना है। चौथी पिक्चर बतख की है, ब और त लिखा हुआ है और आपको बस ख लिखना है और मिल के बन जाएगा बतख। पांचवी पिक्चर कलश है, ल और श लिखा हुआ है, आपको आगे क लिख देना है और लिखने के बाद बनेगा कलश। छठी पिक्चर आपको शलगम है, आपको श लिखना है और पूरा हो जाएगा वो शब्द शलगम। सातवीं पिक्चर में भी आपको श लिखना है क्योंकि शरबत की पिक्चर बनी हुई है और वो शब्द पूरा हो जाएगा। और आखिरी वाले चित्र में पिक्चर दिया हुआ है थर्मस का और आपको खाली जगह पे था लिखना है और चित्र में लिखा शब्द पूरा हो जाएगा थर्मस। प्रश्न संख्या तीन, चित्र देखकर वाक्य पूरे करो। यानी पिक्चर दी हुई है, चार पिक्चर दी हुई है, आप देख रहे हैं, और इन पिक्चरों के नेम लिखना है। नेम जो खाली जगह दी हुई है वहाँ लिखना है। पहले पिक्चर में पिक्चर जो बनी है वो घर की है, हम घर लिखेंगे पहले पिक्चर के के फिलिंग द ब्लैंक्स में, वो हो जाएगा पूरा वर्ड, पूरा वर्ड जो हम लिख लेंगे उसके बाद जो वाक्य बनेगा वो होगा घर चल। दूसरा पिक्चर सड़क है, पिक्चर सड़क बना पिक्चर में सड़क बना हुआ है तो हम इस खाली जगह पे सड़क लिखेंगे और वाक्य बनेगा सड़क पर मत टहल। तीसरे पिक्चर में फल का चित्र दिया हुआ है, हम फल लिखेंगे और वाक्य बनेगा फल चक। तीसरा पिक्चर है बस का और वाक्य बनेगा बस पर चढ़। क्वेश्चन नंबर फोर, प्रश्न संख्या फोर, जोड़कर शब्द पूरा करो। इसमें हमें जोड़ के शब्द लिखना है। इसमें दो वर्ण वाले, तीन वर्ण वाले और चार वर्ण वाले सभी तरह के शब्द दिए हुए, उन्हें हमें जोड़कर लिख देना है। जैसे पहला ह जमा ठ, हमें इन दोनों को ह और ठ को जोड़ के लिखना है और शब्द बनेगा हट। दूसरा है भ जमा ग जमा त और जोड़ के इन तीनों वर्णों को लिखना है और लिखने के बाद जो शब्द बनेगा वो बनेगा भ ग त, भगत। तीसरा है ठ जमा ह जमा र और इन तीनों वर्णों को जोड़कर जो शब्द बनेगा वो होगा ठ ह र। चौथे नंबर पे श जमा र जमा ब जमा त, इन चारों अक्षरों को जोड़ने के बाद जो शब्द बनेगा वो होगा श र ब त। पांचवें नंबर पे है प जमा त जमा झ जमा अड़ और इन चारों अक्षरों को जोड़ने के बाद जो शब्द बनेगा वो होगा प त झ ड़। सिक्स नंबर ब जमा च जमा प जमा न, इन चारों अक्षरों को जोड़ने के बाद जो शब्द बनेगा वो होगा ब च प न। प्रश्न संख्या पाँच, सही शब्द चुनकर उत्तर लिखो। अभी आपने जो दो कविता पढ़ी थी उसी से संबंधित ये क्वेश्चन आंसर है, प्रश्न उत्तर है। पहला है नमन अब कहाँ चल। नमन, उसके नीचे लिखा है नमन अब, खाली जगह दिया हुआ है चल, घर पर, घर या पर, तो आपको पता है क्या लिखना है, घर। तो क वाले में भरेंगे हम घर, तो उत्तर बनेगा नमन अब घर चल। प्रश्न संख्या ख, किस पर चढ़कर चल। नमन को पूछा गया कि वो किस पे चढ़ के जाएगा घर, तो आंसर देखते हैं हम लोग। खाली जगह दिया हुआ है पर चढ़कर चल, विकल्प दिया हुआ है बस और दस, तो हमारा सही उत्तर होगा बस, बस पर चढ़कर चल। प्रश्न संख्या सिक्स, वर्णों को सही क्रम में लिखकर शब्द बनाओ, यानी वर्ण दिए हुए हैं जो व्यवस्थित नहीं है, हमें व्यवस्थित करके इन्हीं वर्णों से शब्द बनाना है। क, क में हम वर्णों को इस तरह से व्यवस्थित करेंगे तो बन के आएगा न, ग, र। पहले न लिखेंगे, फिर ग लिखेंगे और फिर र लिखेंगे। ख ख वाले प्रश्न में देखिए, इन चारों वर्णों को हम इस तरह से व्यवस्थित करेंगे। पहले हम उ लिखेंगे, फिर प लिखेंगे, फिर व लिखेंगे और फिर न लिखेंगे तो बन जाएगा उपवन। ग वाले में हम लिखेंगे, इन वर्णों को व्यवस्थित करेंगे। पहले हम म लिखेंगे, ह लिखेंगे और ल लिखेंगे और बनेगा महल। और घ वाले में पहले हम र लिखेंगे, फिर ब लिखेंगे, फिर ड़ लिखेंगे और बनेगा शब्द रबड़। प्रश्न संख्या सात, नए शब्दों को बनाओ। कुछ वर्ण दिए हुए हैं, इन वर्णों की मदद से ही हमें दिए गए खाली जगहों पे शब्द बनाने हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, कुछ मैंने बनाया हुआ है। पहले में मैंने लिखा है सलगम, महल। ये सारे शब्द जो बॉक्स में जो वर्ण दिए हैं उनकी ही मदद से बनाए गए हैं। पहला है शलगम, महल, तीसरा बस, चौथा है कतरन, पांचवा है बर्तन, छठा है तरकश, सातवां है मगहर, आठवां है शरबत और नौवां है बरबस और दसवां है हसरत। इसी तरह से आप अपने मन से कोई भी नए शब्द इन वर्णों से के मेल से बना सकते हैं। Thank you student.